फ्रेंड्स, जब से मैंने smallcase का वीडियो बनाना शुरू किया है, बहुत सारे कमेंट ये आ रहा है कि भाई हम कहाँ पे investment करें, smallcase अच्छा है या फिर mutual fund अच्छा है, smallcase के में क्या ज़्यादा पैसा लगता है तो इससे अच्छा है mutual fund में investment करें। तो ये सारे चीज़ का आज क्लियरिफिकेशन इस वीडियो में करेंगे। smallcase में कैसे investment होता है, mutual fund में कैसे investment होता है और दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है, कहाँ पे ज़्यादा कॉस्ट लगता है, smallcase में कितना investment करने में कितना खर्चा होता है, mutual fund में कितना खर्चा होता है, ये सारे डिटेल्स और कौन लोगों को, कौन सा लोगों को जो यहाँ पे investment करना चाहिए, वो smallcase में investment करना अच्छा रहेगा या mutual fund में investment करना अच्छा रहेगा। तो ये सारे चीज़ रिसर्च के साथ, एनालिसिस के साथ मैं आपको स्क्रीन शेयर करके कॉस्ट एनालिसिस भी आपको शो करूँगा। तो ये डिटेल्स इस वीडियो में हम जानेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ा बेसिक चीज़ हम डिस्कस करते हैं। smallcase क्या है? smallcase एक बास्केट्स ऑफ स्टॉक्स है। एग्जैक्टली mutual fund भी यही है, बट mutual fund में क्या होता है, एक फंड्स मैनेजर रहता है जो आपके बिहेव में investment करता है। वहाँ पे लेट से आप पाँच सौ रुपये investment किया किसी भी mutual fund में, बट पाँच सौ रुपये में आज के रेट में दो स्टॉक तीन स्टॉक भी नहीं होता है अगर अच्छा स्टॉक आप ढूँढने जाओगे तो। mutual fund में क्या होता है, फंड्स मैनेजर बहुत सारे आपके जैसे इन्वेस्टर, मेरे जैसे रिटेल इन्वेस्टर से पैसा लेते हैं, फिर एक ग्रुप में बहुत सारे स्टॉक्स को खरीदते हैं, फिर अपने कैलकुलेशन करके एक एनएवी में कन्वर्ट होता है। उस एनएवी के अंदर यानी नैफ के अंदर जो पचास स्टॉक को खरीदा होगा उसका कुछ प्रोपोर्शन रहता है, यानी फ्रैक्शन में रहता है जो यूएस स्टॉक में होता है। बट इंडिया में एग्जैक्टली mutual fund में ऐसे ही काम करता है। अगर मान लीजिए आप पाँच सौ रुपये में दस एनएवी आपको मिला, वो दस एनएवी के अंदर आपको रिलायंस का भी देखने को मिलेगा, एच डी एफ सी का भी देखने को मिलेगा। तो जो कंपनियों में investment किया है, जो स्टॉक्स को mutual fund मैनेजर ने खरीदा है, उसी का प्रोपोर्शनली कुछ पोर्शन वहाँ पर रहता है। तो इसलिए एनएवी का जो रेट होता है स्टॉक मार्केट का एंड में डिसाइड होता है। यानी लेट से मार्केट तीन बजे बंद होता है तो शाम को आपको ये जो एनएवी है वो कैलकुलेशन होता है, फिर आपको उसी हिसाब से एनएवी मिलता है। बट एग्जैक्टली म्यूचुअल जो smallcase होता है वहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपको पाँच सौ हज़ार रुपये से कुछ काम नहीं बनता है, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा पैसा लगता है। एंड जो म्यूचुअल जो smallcase का पोर्टफोलियो आपने चूज किया होगा वहाँ पे जो दस बीस जो भी स्टॉक्स है उसमें कितना प्रोपोर्शन कहाँ पे रहेगा उसी हिसाब से, यानी नंबर ऑफ स्टॉक्स आपको खरीदना पड़ता है। एंड जो फंड्स मैनेजर भी वहाँ पे रहता है आपके बिहाफ में investment करता है। देखिए मेन जो डिफरेंट है यहाँ पे मैं बोलता हूँ कि दोनों सिचुएशन में आपको डीमैट अकाउंट mutual fund में नहीं चाहिए और आपका जो smallcase है वहाँ पे आपको डीमैट अकाउंट चाहिए। डीमैट अकाउंट क्या होता है फ्रेंड, जहाँ पे आपका स्टॉक सेव होकर रहता है, जैसे आपका सेविंग अकाउंट, ऐसे एग्जैक्टली स्टॉक को सेव करने के लिए डीमैट अकाउंट होता है। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या होता है फ्रेंड्स कि यहाँ पे आपका जो खर्चा होता है, जो एक्सपेंस होता है, mutual fund में थोड़ा कम लगता है, क्योंकि वो point five percent, point one percent, one percent, two percent तक मैक्सिमम होता है। बट smallcase में ये ऐसा नहीं होता है। smallcase में कुछ फ्री स्मॉल केसेस भी है, कुछ पेड स्मॉल केसेस भी है। फ्री स्मॉल केसेस में क्या होता है कि आपका जो सब्सक्रिप्शन चार्जेस है वो नहीं लगता है, बट स्टॉक्स को खरीदने में, बेचने में जो आपका चार्जेस होता है, जैसे डिमांड चार्जेस, डीपी चार्जेस, जो यहाँ पे जो जीएसटी लगता है, ट्रांजैक्शन फीस लगता है सभी का, ये सारे आपको वहाँ पे देना पड़ेगा। तो इसीलिए लोगों को लगता है कि smallcase में ज़्यादा खर्चा होता है, बट मैं आपको आज दिखाऊंगा कि smallcase भी Mutual Fund से भी कम खर्चा होता है अगर, अगर आप ज़्यादा अमाउंट investment करते हो। वो इन्वेस्ट अमाउंट कितना होना चाहिए ये डिटेल्स हम जानेंगे। So let's come to my screen. Friends, मेरे स्क्रीन पे अभी आप देख सकते हो मैं यहाँ पे एक एक्सेल शीट प्रिपेयर किया है सारे कैलकुलेशन को लेकर। ये एक्सेल शीट का लिंक मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप खुद डाउनलोड करके ओपन करके आप देख सकते हो, आपके अपने हिसाब से अमाउंट डाल के देख सकते हो। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एजम्पशन कर दिया है कि इन्वेस्टमेंट अमाउंट आपका फिफ्टी थाउजेंड आपने आज के डेट में smallcase में investment किया। सो लेट्स से यहाँ पे दस स्टॉक में investment किया, क्योंकि ये पोर्टफोलियो ऑफ स्टॉक्स है, बास्केट्स ऑफ स्टॉक्स है, तो यहाँ पे आपको दो साल के बाद फिफ्टी परसेंट return देखने को मिलता है, क्योंकि म्यूचुअल जो आपका smallcase है वहाँ पे थोड़ा ज़्यादा return देखने को मिलेगा। तो एजम्पशन कि आप दो साल के बाद पचास परसेंट ग्रो हो जाएगा। तो इसी हिसाब से अगर आप देखोगे, ये जो कलन है आप देखोगे तो सेल अमाउंट आपका फर्स्ट डे जीरो में आपका कुछ नहीं है, क्योंकि आपने खरीदा है, तो बाय अमाउंट आपका फिफ्टी थाउजेंड है, नंबर ऑफ स्क्रिप्ट यानी नंबर ऑफ स्टॉक दस है, और यहाँ पे जो ट्रेडिंग अमाउंट है फिफ्टी थाउजेंड, यानी टोटल आप फिफ्टी थाउजेंड यानी पचास हज़ार का स्टॉक्स आपने खरीदा। ये जो फर्स्ट टाइम आप जब smallcase में किसी भी बास्केट में आप investment करोगे, किसी भी smallcase चूज करोगे, तो आपको हंड्रेड रुपीज़ प्लस अठारह परसेंट जी एस टी आपको देने को पड़ेगा, यानी एक सौ अठारह रुपये आपको देने पड़ेगा। उसके बाद स्टॉक ब्रोकरेज क्या होता है, जैसे ब्रोकरेज फी डीमैट अकाउंट जिसके पास होता है, zerodha हो गया, एंजल ब्रोकिंग हो गया, वो कुछ चार्जेस करता है, बट ये लोग डिस्काउंट ब्रोकर है, that's why they are not charging anything. तो यहाँ पे ब्रोकरेज चार्जेस जीरो हो जाता है। देन आपका जो एस टी टी होता है, जो गवर्नमेंट का जो चार्जेस होता है जीरो पॉइंट वन परसेंट, तो बहुत नेग्लिजिबल है, फिफ्टी, फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे पचास हज़ार के ऊपर होता है। फिर ये सब सारे चार्जेस आपका गवर्नमेंट का जो सेबी चार्जेस है ये आपको लग जाता है। फिर उसके बाद आपका डीपी चार्जेस, डीपी चार्जेस जब आप स्टॉक्स को आप खरीदते हो तो आपको कुछ लगता नहीं है, लेकिन जब आप सेल करते हो, जितने नंबर ऑफ स्टॉक्स है, लेट्स से आपने दस कंपनियों का स्टॉक्स खरीदा तो पर स्टॉक्स आपको thirteen point five plus eighteen percent G S T, यानी ऑलमोस्ट मैं बोलूँ तो अठारह रुपये पर स्टॉक आप, पर स्टॉक नहीं पर कंपनी आपको पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप डे जीरो में आप बाय कर रहे हो इसलिए आपको कुछ देना नहीं पड़ रहा है। तो लेट्स से आप रीबैलेंस होता है smallcase में, क्वार्टरली, सिक्स मंथ, लेट से आप यहाँ छः महीने में एक बार रीबैलेंस होता है। तो एक बार जब रीबैलेंस हुआ लेट सिक्स मंथ के बाद, तो रीबैलेंस हुआ यहाँ पे मैंने लिखा है। तो यहाँ पे देखो आप सेल अमाउंट दो हज़ार रुपये और यहाँ पे बाय अमाउंट दो हज़ार रुपये, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट चार हज़ार रुपये का ट्रांजैक्शन है, और तो नंबर ऑफ स्टॉक जो होता है वो चार हो गया, यानी चार स्टॉक आपने बाय किया है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि smallcase का और कोई ट्रांजैक्शन चार्जेस होता नहीं है। नेक्स्ट उसके बाद ब्रोकरेज चार्जेस जीरो है। देन इसका आपका सर्विस चार्जेस, जो सर्विस टैक्स होता है, आपका एक्सचेंज रेट होता है, ये सारे मिला के आपका जो भी डीपी चार्जेस है मिला के सिक्सटी थ्री रुपीज़ हो गया। ऐसे ही आप रीबैलेंस टू नेक्स्ट छः महीने के बाद आप देखो सेम छः स्टॉक में थोड़ा बहुत चेंजेस हो गया, फिर यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये आपका ट्रांजैक्शन अमाउंट है, फिर आपको नाइन्टी फाइव रुपीज़ उस रीबैलेंस में इतना भी आपको एक्स्ट्रा देना पड़ा। फिर नेक्स्ट आप अठारह महीने के बाद देखो आपका फोर्टी सेवन रुपीज़, नेक्स्ट चौबीस महीने यानी दो साल के बाद अब आप सोच रहे हो कि मैं अभी इस smallcase में एग्जिट हो जाऊंगा, जो भी प्रॉफिट जो भी लॉस कमाया है मैं ले लूँगा। तो यहाँ पे आपका देखो कि पचास हज़ार का जो फिफ्टी परसेंट है वो सेवेंटी फाइव हो गया आपका, यानी सेवेंटी फाइव थाउजेंड हो गया। तो ये सारे से आप एग्जिट कर गए, यानी दस जो स्टॉक्स था उसी दस स्टॉक को आपने कंप्लीटली बेच दिया, तो आपका टोटल अमाउंट जो ट्रेडिंग अमाउंट जो है transaction amount that is seventy five thousand. इसके ऊपर आपको देखो ट्रांजैक्शन चार्जेस कुछ नहीं है, ब्रोकरेज चार्जेस कुछ नहीं है, तो सर्विस चार्जेस सेवेंटी फाइव रुपीज़। Then आपका जो मैक्सिमम अमाउंट यहाँ पे चार्जेस लगा है दैट इज डीपी चार्जेस. जैसे मैंने आपको बताया था कि आप जब स्टॉक्स बेचते हो तो उसका जो चार्जेस होता है यहाँ पे आप लगेगा। तो ये सारे होने के बाद यहाँ पे डिटेल्स में अगर आप देखोगे तो टोटल एक्सपेंसेस आपका हो गया है six hundred fifty one rupees and आपका ये जो टोटल अमाउंट है प्रॉफिट है छब्बीस हज़ार रुपये प्रॉफिट हुआ था, तो इसके ऊपर आप देखोगे one point three zero percent आपको एक्सपेंस टोटल आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स, जो भी आप investment किए थे, जो भी इसका जो smallcase का एक्सपेंस है वो प्रॉफिट के ऊपर आपका वन पॉइंट थ्री जीरो परसेंट, तो ऑलमोस्ट मैं बोलूँ जो Mutual Fund से थोड़ा सा ज़्यादा है, क्योंकि आज के डेट में Mutual Fund एक परसेंट से नीचे रहता है, बहुत रेयर Mutual Fund है जो एक परसेंट से ज़्यादा एक्सपेंस रेशियो होता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा है। अगर सेम चीज़ अगर मैं यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड investment अमाउंट को वन लाख कर देता हूँ, लेट से वन लाख मैंने यहाँ पे कर दिया, अब आप देखो कितना अमाउंट होता है, तो यहाँ पे टोटल देखो जीरो पॉइंट एट हो गया। तो इसका मतलब ये हो गया कि आप जितना ज़्यादा अमाउंट आप investment करोगे तो आपका Mutual Fund से भी ज़्यादा आप कम आपको एक्सपेंस देना पड़ेगा। अगर इसी अमाउंट को मैं अगर यहाँ पे पाँच लाख कर देता हूँ तो आप देखो यहाँ पे कितना हो गया जीरो पॉइंट फोर जीरो परसेंट। तो सिंपली यही है फ्रेंड्स, Mutual Fund में अगर आप investment करते हो पाँच सौ हज़ार में काम चल जाएगा, बट smallcase में अगर आप investment करते हो तो एटलीस्ट आप सोचिए वन लाख के ऊपर आप investment करें तो एक्सपेंस रेशियो भी आपको कम देखने को पड़ेगा। फ्रेंड्स ये तो हो गया आपका फ्री smallcase जहाँ पे सब्सक्रिप्शन चार्जेस आपको देना नहीं पड़ेगा। तो आप अगर आप सब्सक्रिप्शन वाला लोगे जहाँ पे रिटर्न ज़्यादा देखने को मिलेगा, सेवेंटी परसेंट सिक्सटी परसेंट रिटर्न जहाँ पे दिखा रहे हैं कि रिटर्न मिलता है, तो वहाँ पे क्या करेंगे। तो चलिए मैं और एक टैब में आपको दिखाता हूँ सब्सक्रिप्शन चार्जेस। तो लेट से आपने Mutual Fund में ओवरऑल आपको फिफ्टीन परसेंट रिटर्न मिलता है, smallcase में आपको ओवरऑल लीजिए ट्वेंटी परसेंट रिटर्न देखने को मिलता है। तो यहाँ पे अगर smallcase का अगर एनुअल सब्सक्रिप्शन चार्जेस देखोगे तो सिक्स थाउजेंड लेट से आपने विंडमिल कैपिटल का किसी एक smallcase में investment किया या फिर कैपिटल माइंड्स का आप investment किया, तो मान लीजिए मैक्सिमम यहाँ पे छः हज़ार रुपया ईयरली सब्सक्रिप्शन फी देते हो। तो अमाउंट टू बी इन्वेस्टेड मान लीजिए दो लाख रुपीज़, तो दो लाख रुपये आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो उसका जो आपका प्रॉफिट रिटर्न देखने को मिलेगा ट्वेंटी परसेंट। तो मान लीजिए इसका जो एक्सपेंसेस है आपको थ्री परसेंट देखने को मिला, क्योंकि यहाँ पे आप जो थ्री परसेंट है इस ट्वेंटी परसेंट से आप माइनस कर दीजिए तो सेवनटीन परसेंट। तो यानी smallcase में ज़्यादा अमाउंट अगर इन्वेस्टमेंट करते हो ऑब्वियसली आपको Mutual Fund से ज़्यादा रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। तो लोग जो बोलते हैं कि बहुत खर्चा है, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पे जो चार्जेस आपको मैं दिखाया है यहाँ पे, ये जो ट्रांजैक्शन चार्जेस ये Mutual Fund में ही भी लगता है, बट वहाँ पे क्या होता है बहुत ह्यूज अमाउंट में खरीदा जाता है, फिर बहुत सारे जो इन्वेस्टर्स हैं उनके बीच डिवाइड हो जाता है। तो ये सारे चीज़ details mutual fund house manage करता है, तो आपको कुछ देखने को नहीं मिलता। तो ओवरऑल वो एब्सोल्यूट आपको जो एक्सपेंस है वो आपसे क्लेम करते हैं, ईयरली चार्जेस होता है वो भी हिडन है। और यहाँ पे और एक चीज़ है क्या फ्रेंड, कि जो आपको डिविडेंड मिलता है स्टॉक्स में वो Mutual Fund में आपको नहीं मिलता है, वो सारे Mutual Fund हाउसेस ले लेता है, फिर आप क्या करता है वो कुछ नहीं पता, वो सारे हिडन है। बट smallcase डायरेक्ट स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करता है, बस smallcase एक एप्लीकेशन है जो स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करने का एक जरिया है। तो वहाँ पे आप जाइए, वहाँ पे मैनेजर्स है स्टॉक्स जो आपका smallcase manager they are they are बहुत जिसको बोलते हैं प्रोफेशनल सेबी रजिस्टर्ड्स मैनेजर होते हैं, तो वहाँ पे वो आपके हिसाब से इन्वेस्टमेंट करते हैं, फिर आपको ज़्यादा रिटर्न देखने को मिलेगा, क्योंकि नॉर्मली डायरेक्ट स्टॉक में ज़्यादा रिटर्न देखने को मिलता है। तो मैं आपको डिटेल्स यहाँ पे दिखाया कि कैसे स्मॉल केसेस में खर्चा होता है। आपको आई होप कि इसमें क्लियर हो गया हो गया, आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो गया होगा कि smallcase Mutual Fund में कितना खर्चा होता है एंड किससे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। सो फाइनली यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा कि कौन लोगों को इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो पहला, जो लोग थोड़ा बहुत स्टॉक मार्केट में नॉलेज रखते हैं एंड कुछ पैसा है यहाँ पे वन लाख से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो वो लोगों को इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप एक लाख रुपये लेके आइए, आप एक साल के अंदर जैसे एस आई पी करते हो, मंथली पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हो। तो एक मैं अगर एवरेजली बोलूँ तो एक लाख से ज़्यादा अगर आप एक ईयर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर पाते हो एंड थोड़ा बहुत आपका स्टॉक मार्केट में नॉलेज है, क्योंकि यहाँ पे आपको टाइम देना पड़ेगा, विदाउट टाइम कुछ नहीं होना होगा, क्योंकि यहाँ पे देखो पूरा टाइम तो देना नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे जो फंड्स मैनेज होता है वो तो इन्वेस्टमेंट करेगा, बट आपको रीबैलेंसिंग जैसे मैंने आपको दिखाया था छः महीने में एक साल में रीबैलेंसिंग करना पड़ता है। तो यहाँ पे जब रीबैलेंस नोटिफिकेशन आएगा तो आपको सिंपली जाके वन क्लिक बटन क्लिक करना पड़ेगा, तो ऑटोमेटिकली रीबैलेंस हो जाएगा। अगर आप स्टॉक मार्केट में थोड़ा सीखना चाहते हो तो यहाँ पे आके आप सीख भी सकते हो एंड इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। And then second type category के लोग आते हैं जिन्हें टोटली नॉलेज नहीं है स्टॉक्स मार्केट में एंड कम भी पैसा है, हो सकता है उनके पास ज़्यादा पैसा हो बट स्टॉक मार्केट में कुछ भी नॉलेज नहीं है एंड वो टाइम दे नहीं पाएंगे। तो मैं बोलूँगा सिंपली भाई आप मत आओ यहाँ पे, आप Mutual Fund भी आपके लिए अच्छा है। और देन थर्ड कैटेगरी लोग हैं जो स्टॉक मार्केट में थोड़ा बहुत नॉलेज भी है और टाइम भी है, तो वो लोग आसानी से आ सकते हैं, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो यही था डिटेल्स फ्रेंड्स। जो लोगों के पास टाइम थोड़ा बहुत है, कुछ पैसा ज़्यादा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे, तो यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, यही था details smallcase and mutual fund के बिटवीन क्या डिफरेंसेस है, कितना खर्चा होता है। आई होप कि इस वीडियो से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन अच्छा मिला हो। तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगा है लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सो दैट मैं जब न्यू वीडियो लेके आता हूँ तो आपको ऐसे ही नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.